हर हर महादेव। अक्षय तृतीया का पावन पर्व, केवल आपको तुलसी जी में कुछ ऐसी चीजें अर्पित करनी है जिससे आपका सोया हुआ भाग्य चमक जाएगा। अक्षय तृतीया का ये पावन पर्व आपके जीवन में अक्षय पुण्य की प्राप्ति कराएगा, जो आपके जीवन में जो भी बड़ी से बड़ी विपदा समस्या आने वाली भी होगी तो वो पहले से ही दूर हो जाएगी, उसका क्षय हो जाएगा, अक्षय पुण्य की आपको प्राप्ति होगी। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। हिंदू धर्म में अक्षय तृतीया को बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं। देखिए, आपको करना क्या है, आपके घर में तुलसी जी का पौधा तो होगा, तो वहां पर आपको ये उपाय करना है। आपको एक तांबे के पात्र के अंदर जल भरना है और आपको गुड़ डालना है। देखिए, गुड़ जो है वो भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय है और गुड़ जो है वो आपके जीवन से मंगल ग्रह के दुष्प्रभावों को भी दूर करता है। एक चुटकी आप हल्दी या कुमकुम भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। अब आपको ये जो जल है वो तुलसी जी के वहां पर अर्पित कर देना है। ध्यान रखिए, हो सके तो आज के दिन पीले रंग के वस्त्र पहनकर ही ये उपाय आपको करना चाहिए और आप ये जो उपाय है ये आपको सूर्यास्त से पूर्व आपको कर लेना है। आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए तुलसी जी में आपको गुड़ मिश्रित जल आपको अर्पित करना है। अब आपको क्या करना है, आपके सीधे हाथ में थोड़े से चावल लेना है और उसके अंदर पीसी हुई हल्दी मिला लें और उन चावल को आपको पीला कर लेना है। अब आप क्या करेंगे, थोड़े थोड़े चावल ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करें और थोड़े थोड़े चावल आपको तुलसी जी के वहां पर अर्पित करना है। 11 बार मंत्रों का जाप करें और 11 बार चावल आपको अक्षत जो है, अक्षत के जो दाने हैं वो आपको समर्पित कर देना है। ध्यान रखें, चावल के जो दाने हैं वो टूटे हुए खंडित नहीं होने चाहिए और आपको इस प्रकार से क्रिया करनी है। अक्षय तृतीया के पावन पर्व पर इस प्रकार अगर हम जल अर्पित करते हैं तो भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं, माँ तुलसी प्रसन्न होती है और साथ ही साथ माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है। अक्षय तृतीया पर इस प्रकार से आप तुलसी जी में जल अर्पित करें और आप आपके जीवन में आ रही धन संबंधित परेशानियों को दूर करने की आपको भगवान विष्णु से प्रार्थना करनी है। यदि आप सूर्यास्त के पूर्व जल अर्पित न कर पाए तो शाम के समय तुलसी जी के वहां पर आपको घी का दीपक प्रज्वलित करना है और उसके अंदर आपको एक चुटकी हल्दी आपको डाल देनी है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।